Hi guys and welcome back to my channel. तो फ्रेंड, आज मैं आपको बताऊंगी full body whitening स्क्रब, जो कि बहुत ही ज़्यादा इजी है। Full body whitening स्क्रब जो कि आपके पूरे बॉडी, पूरे चेहरे को बहुत ही ज़्यादा गोरा, निखरा और बेदाग बनाएगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा इजी है। ये हमारी स्किन से सनटैन को हटाएगा, कालेपन को हटाएगा और स्किन को बहुत ही ज़्यादा स्मूथ बनाएगा, गोरा बनाएगा और साथ ही साथ आपकी स्किन को ये पॉलिश भी करेगा। तो आप इसको चाहे स्क्रब बोल लो या body polishing बोल लो, पर ये आपकी स्किन पे बहुत ही अच्छा काम करेगा। तो चलिए देखते हैं ये body polishing क्या है, full body whitening. So let's get started. तो फ्रेंड, इसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए कॉफ़ी। आप किसी भी ब्रांड की कॉफ़ी ले सकते हैं, आप चाहे तो पैकेट भी ले सकते हैं। कॉफ़ी में एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ होती है और ये हमारे सनटैन को दूर करता है, बॉडी का कालापन दूर करता है और बॉडी को बहुत ही ज़्यादा गोरा, निखरा और बेदाग बनाता है। आपने देखा होगा मार्केट में बहुत सारे कॉफ़ी स्क्रब आते हैं, कॉफ़ी क्रीम्स आती है एंड कॉफ़ी बॉडी लोशन भी आता है, क्योंकि कॉफ़ी हमारे बॉडी को वाइटन, ब्राइटन एंड लाइटन करता है और हमारी स्किन को बहुत ही ज़्यादा ब्राइट एंड फेयर करता है और ये हमारी बॉडी से सन टैन को भी दूर करता है। ये बहुत ही अच्छा एक स्किन पॉलिशिंग, body polishing का काम करती है कॉफ़ी। तो हमने यहाँ पे लेना है वन टेबल स्पून, क्योंकि मैं अपने हैंड्स पे आपको डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाऊंगी, पर अगर आप पूरी बॉडी पे यूज़ कर रहे हैं तो आप ज़्यादा क्वांटिटी में भी ले सकते हैं। फ्रेंड, हमने इसमें ले ली है वन टेबल स्पून कॉफ़ी। फ्रेंड, हमें लेना है ऑलिव ऑयल। आप हमेशा एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल लें क्योंकि वो सबसे ज़्यादा अच्छा होता है, प्योर होता है। ऑलिव ऑयल भी हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करता है, हमारी स्किन को बहुत ही ज़्यादा नरिश करता है और स्किन को बहुत ज़्यादा चमकदार बनाता है। अगर आपके पास ऑलिव ऑयल नहीं है तो आप ऑलिव ऑयल की जगह बादाम का तेल, विटामिन ई की कैप्सूल या कोकोनट ऑयल भी ले सकते हैं। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप वन टेबल स्पून डालें। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप हाफ टी स्पून से भी कम डालें। तो मैं यहाँ पर डाल रही हूँ हाफ टी स्पून ऑलिव ऑयल। और हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच चीनी। आप देख सकते हैं चीनी थोड़ी सी दरदरी है। अगर आप अपने फेस पे लगा रहे हैं तो दरदरी यूज़ करें, अगर अपनी बॉडी पे यूज़ कर रहे हैं तो जो नॉर्मल शुगर आती है, जो थोड़ी मोटी होती है, आप वो यूज़ कर सकते हैं। अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो आप बारीक शुगर ही लें। अगर आपकी स्किन ठीक है, ड्राई है, तो आप अगर फेस पे यूज़ कर रहे हैं तो ऐसे बारीक पीस लें, या आप बॉडी पे यूज़ कर रहे हैं तो नॉर्मल चीनी भी चलेगी। फ्रेंड, चीनी हमारी बॉडी से डेड स्किन को हटाता है, हमारी बॉडी को ये लाइटन वाइटन करता है। ये भी हमारी स्किन से एक ये पीलिंग का काम करता है क्योंकि इसमें ग्लाइकोलिक एसिड होता है। ये हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा वाइटन ब्राइटन करता है और हमारी स्किन से कालेपन को हटाता है। जो हमारी स्किन ड्राई हो जाती है, डेड स्किन होती है, उसे रिमूव करता है। तो हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून ही शुगर। लास्ट है लेमन। लेमन में विटामिन सी होता है, सिट्रिक एसिड होता है और ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ होती है, जो कि हमारी पूरी बॉडी से कालापन हटाता है और स्किन को बहुत ही ज़्यादा वाइटन, ब्राइटन एंड लाइटन करता है।
तो हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून लेमन जूस। बहुत सारे लोगों को लेमन जूस नहीं सूट करता, तो आप लेमन जूस की जगह टमाटर का रस भी डाल सकते हैं। तो मैं इसमें डालूंगी आधा लेमन जूस और अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। हैंड्स पे लगा के दिखाती हूँ। अब हम इसे अच्छे से अपने हैंड्स पे लगाएंगे और सर्कुलर मोशन में इसे चलाते जाएंगे, मसाज करते रहेंगे। फ्रेंड, ये बहुत ही अच्छा स्क्रब है जो कि आपकी बॉडी से कालापन हटाता है, सनटैन हटाता है, स्किन को वाइटन, ब्राइटन एंड लाइटन करता है। और ये एक तरह से आपको body polishing का भी इफेक्ट देता है, एक तरह से body polishing भी है। आप इसे नहाते वक्त हफ्ते में एक से दो बार यूज़ कर सकते हैं, हफ्ते में दो बार भी यूज़ कर सकते हैं या हफ्ते में एक बार भी यूज़ कर सकते हैं, वो आपकी रिक्वायरमेंट पर डिपेंड करता है। तो इसे हम अच्छे से स्क्रब करते रहेंगे। फ्रेंड, मैंने इसे अच्छे से स्क्रब किया था पाँच मिनट तक। अब हम इसे वॉश करके आती हूँ। तो फ्रेंड, आप पहली बार में ही रिज़ल्ट देख सकते हैं। ये स्किन मेरे हैंड की बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो गई है और आप देख सकते हैं दोनों का इफ़ेक्ट। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने स्क्रबिंग की थी, स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो गई है। मैं आपको क्या बताऊँ, बहुत ज़्यादा स्किन सॉफ्ट हो गई है और स्किन आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा लाइटन, एक ही बार में कितना ज़्यादा आपको इसका इफ़ेक्ट मिला है।
ये थी मेरी आज की रेमेडी। I hope मेरी आपको आज की रेमेडी पसंद आई होगी। पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना and don't forget to subscribe my channel and press the bell icon ताकि मेरी वीडियो के लेटेस्ट अपडेट्स आपको मिलते रहें। सो मैं आपसे मिलती हूँ किसी नई होम रेमेडी, नए डीआईवाई, नए किसी स्किन केयर के साथ। Till then bye bye and stay healthy, stay beautiful. Bye bye.